आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
तो हमारे पास क्वेश्चन है what is Archaeopteryx, what is its significance in evolution. मतलब Archaeopteryx क्या है और इसकी evolution जो है इसमें क्या सिग्निफिकेंस है। ठीक है, तो Archaeopteryx क्या है, ये एक्सटिंक्ट स्पीशीज है जिसे हम क्या कहते हैं, फॉसिल बर्ड भी कहते हैं। ठीक है, इसे हम क्या कहते हैं, फॉसिल बर्ड है, ये एक टाइप की बर्ड है। ठीक है, पर इसमें क्या है, ये हमारे पास इसकी evolution में क्या सिग्निफिकेंस है कि ये क्या है, हमारे पास एक कनेक्टिंग लिंक है। ठीक है, अगर हम एवोल्यूशनरी चार्ट देखें तो हमें पता है कि पहले क्या थे, सबसे पहले फिशेस थी। ठीक है, उससे क्या इवॉल्व हुए, एम्फीबियंस। एम्फीबियंस के बाद क्या आए, रेप्टाइल्स। रेप्टाइल्स के बाद बर्ड्स और बर्ड्स के बाद मैमल्स। ठीक है, ये हमारा evolution ऐसे हुआ था। अगर हम देखें कि जो रेप्टाइल्स है और बर्ड हैं, इनके बीच की अगर हम कहें कि ऐसी स्पीशीज जिससे हमें पता चलता है, ये क्या है, एविडेंस है हमारे पास, जिससे हमें पता चलता है कि जो रेप्टाइल्स है उसी से क्या हुए हैं, बर्ड्स का evolution हुआ है, उसे हम क्या कहते हैं, कनेक्टिंग लिंक कहते हैं, जिसमें कुछ कैरेक्टरिस्टिक रेप्टाइल्स के होंगे, कुछ बर्ड्स के होंगे। ठीक है, तो ये कनेक्टिंग लिंक हमारे पास इन दोनों के बीच में क्या है, Archaeopteryx है। ठीक है, Archaeopteryx से ही हमें पता चलता है कि जो ये क्या है, थोड़ा इसमें कुछ कैरेक्टर्स रेप्टाइल्स के हैं और ये क्या कर सकता है, फ्लाई कर सकता है, तो कुछ कैरेक्टरिस्टिक इसमें बर्ड्स के हैं, जिससे हमें पता चलता है कि ये क्या है, रेप्टाइल्स से ही बर्ड्स का evolution हुआ है। ठीक है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE Mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।